Hello friends, welcome to my YouTube channel jobs in mining by Niraj Das. इस चैनल में हम आपको नए नए mining information, नए नए Mining Jobs के बारे में बताते हैं। तो दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ नए Mining Jobs जो आई है HINDUSTAN COPPER LIMITED HCL से। दोस्तों ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है। इसमें जो है graduate engineer training GET की के लिए vacancy आई है। इसके बारे में आज हम लोग कंप्लीट डिटेल जानेंगे। तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप चैनल में नए हैं, साथ ही साथ वीडियो को Like कर लीजिए और अपने सभी फ्रेंड में ये वीडियो शेयर कीजिए जिससे सभी गवर्नमेंट जॉब की इंफॉर्मेशन आपको मिलता रहे। तो बढ़ते हैं दोस्तों, जो HINDUSTAN COPPER LIMITED में graduate engineer training GATE के लिए जो vacancy आई है इसके बारे में कंप्लीट डिटेल जानते हैं। तो दोस्तों HINDUSTAN COPPER LIMITED जिसका जो है रजिस्टर्ड ऑफिस जो है कोलकाता में है, Tamra Bhavan one Ashutosh Chowdhury avenue, Kolkata seven triple zero nine nineteen. तो दोस्तों इसमें जो vacancy जो आई है इसका advertisement number E S T T one दो हज़ार उन्नीस तेईस चौबीस के लिए आई है। ये तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को आई है। इसमें जो आई है vacancy ये notification for appointment as graduate engineer training G E T through GATE score. तो कौन कौन सा गेट स्कोर इसमें एलिजिबल है, कितने vacancy हैं, कौन कौन से डिसिप्लिन के लिए हैं, क्या इसका स्टार्टिंग डेट है, क्या इसका लास्ट डेट है, कैसे इसको अप्लाई करेंगे, सभी के बारे में हम लोग इसके बारे में जानेंगे। तो दोस्तों जीईटी के जो vacancy आई है इसको जो है ऑनलाइन अप्लाई करना है HCL का वेबसाइट में। हम वेब इसका स्टार्टिंग डेट दोस्तों 29 जनवरी 2024 11 बजे से है और इसका लास्ट डेट जो है 19 फरवरी 2024 तक है। तो ये अभी स्टार्ट नहीं हुई है, 29 जनवरी 2024 से स्टार्ट होगी। इसमें से कौन-कौन से डिसिप्लिन है, तो दोस्तों Mining के लिए है टोटल जो है छः vacancy आई है। इसमें से एससी के लिए एक है, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए एक है और ईडब्ल्यूएस के लिए एक है, अनरिजर्व के लिए तीन है। टोटल छः vacancy है, अलग-अलग कैटेगरी अलग-अलग डिसिप्लिन के हिसाब से है दोस्तों। जियोलॉजी के लिए दोस्तों पाँच vacancy है, जिसमें से ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए एक है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक है और अनरिजर्व के लिए तीन vacancy आई है। इलेक्ट्रिकल डिसिप्लिन के लिए दोस्तों टोटल आठ vacancy आई है। इसमें से एससी जो है वन बैकलॉग vacancy है, एसटी जो है वन बैकलॉग vacancy है, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर जो है वो वन बैकलॉग vacancy है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक vacancy है इसमें से और अनरिजर्व के लिए चार vacancy, टोटल आठ vacancy आई है। इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए टोटल एक vacancy है जो अनरिजर्व के लिए है। सिविल के लिए टोटल पाँच vacancy है, जिसमें से एससी के लिए एक बैकलॉग है और ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए एक है और अनरिजर्व के लिए तीन vacancy है। मैकेनिकल के लिए टोटल ग्यारह vacancy है, जिसमें से एससी के लिए दो है बैकलॉग vacancy, एसटी के लिए एक है, ओबीसी नॉन क्रीमीलेयर के लिए दोस्तों दो vacancy है, जिसमें से वन बैकलॉग vacancy है और ईडब्ल्यूएस के लिए एक vacancy टोटल जो, और अनरिजर्व के लिए दोस्तों पाँच vacancy, टोटल मैकेनिकल के लिए ग्यारह vacancy आई है। सिस्टम के लिए दोस्तों चार vacancy है, जिसमें से ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए एक है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक है और अनरिजर्व के लिए दो है। तो टोटल दोस्तों चालीस vacancy आई है, अलग अलग कैटेगरी अलग अलग डिसिप्लिन के लिए दोस्तों। अब दोस्तों देखते हैं Mining के लिए जो है कौन कौन से पीडब्ल्यूबीडी के कैटेगरी आइडेंटिफाइड है, ये आप इसमें स्क्रीन में देख सकते हैं। Mining, geology, electrical, instrumentation, civil, mechanical system के लिए जो है कौन कौन से पीडब्ल्यूबीडी में कैटेगरी जो है आइडेंटिफाइड है, ये देख सकते हैं। आगे दोस्तों देखते हैं जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है ये आपका गेट स्कोर जो है 2021, 2022 और 2023 का जो एग्जामिनेशन है वो क्वालिफाइड होना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों आपका अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग डिसिप्लिन में आपका 60 परसेंट मार्क्स जो है ये होना चाहिए डिग्री में। साथ ही साथ एस सी एस टी के लिए 55 परसेंट मार्क्स जो है होना चाहिए। Mining के लिए दोस्तों full time bachelor degree in mining होना चाहिए। जूलॉजी जूलॉजी के लिए दोस्तों पोस्ट ग्रेजुएट इन जूलॉजी होना चाहिए फ्रॉम यूनिवर्सिटी। इलेक्ट्रिकल के लिए full time bachelor degree in engineering या टेक्नोलॉजी इलेक्ट्रिकल से होना चाहिए। इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए दोस्तों बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग या टेक्नोलॉजी इंस्ट्रूमेंटेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन होना चाहिए। सिविल के लिए दोस्तों full time bachelor degree in civil engineering होना चाहिए। मैकेनिकल के लिए full time bachelor degree in mechanical engineering या Mining मशीनरी में होना चाहिए। सिस्टम के लिए दोस्तों बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग होना चाहिए या टेक्नोलॉजी इंजीनियर या टेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंस में होना चाहिए या MBA with specialization in system IT या एमसीए होना चाहिए। ये था दोस्तों इसके लिए एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन। एज लिमिट दोस्तों जो कट ऑफ डेट है ये एक जनवरी 2024 को है। एक जनवरी 2024 को आपको जो है मैक्सिमम एज जो है 28 इयर्स होना चाहिए, जिसमें से रिलैक्सेशन जो है एस सी एस टी के लिए पाँच साल का मिलेगा, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए तीन साल का मिलेगा, पीडब्ल्यूबीडी जनरल के लिए या ईडब्ल्यूएस के लिए दस साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, PWD OBC non creamy layer के लिए तेरह साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा, पीडब्ल्यूबीडी एस सी एस टी के लिए पंद्रह साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा और एक्स सर्विसमैन को एज पर गवर्नमेंट गाइडलाइन के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसेस दोस्तों क्या है, आपका जो है गेट स्कोर के आधार पर जो है इसका सिलेक्शन किया जाएगा, जिसमें से गेट स्कोर या गेट मार्क्स का जो है वेटेज जो है सत्तर परसेंट रहेगा और इसके साथ साथ जो पर्सनल इंटरव्यू रहेगा उसका वेटेज जो है थर्टी परसेंट रहेगा। तो दोस्तों पर्सनल इंटरव्यू के लिए जो कॉल किया जाएगा वो वन इस टू फाइव के रेशियो में किया जाएगा ईच vacancy के लिए, अलग अलग कैटेगरी के लिए।
शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट दोस्तों जो है उसके लिए इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू दिया जाएगा गेट 2021, गेट 2022 और गेट 2023 के स्कोर के आधार पर। तो दोस्तों गेट स्कोर जो है 2021, 22, 23 जो है shall be consider with equal weightage for each year, therefore applicant may apply with the best score for from their GATE 21, 22, 2023 score. तो दोस्तों इस, इसमें ये बोल रहा है कि आपका जो है अगर आपने तीनों ही एग्जाम दिया है तो आपने बेस्ट स्कोर जो है वो उसके आधार पे अप्लाई करना है। अगर आप तीनों ही देते हैं तो आपको एवरेज करके या इक्वल वेटेज करके आपको ये स्कोर जो है जनरेट किया जाएगा। अप्लीकेंट जो है upload the same GATE score card based on which highest GATE score among GATE 21, 22, 23 score is applicable. If applicant is submitted his application on HCL website while applying online. GATE score prior to 2021 shall not be considered. तो इसका दोस्तों पैकेज या कंपनसेशन पैकेज या सैलरी स्ट्रक्चर क्या मिलेगा, तो दोस्तों आपका जो पे स्केल है वो चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार with annual increment of three percent increment को दिया जाएगा। और दोस्तों वन ईयर का जो है ट्रेनिंग रहेगा जिसमें आपको चालीस हज़ार रुपये का, सिर्फ चालीस हज़ार रुपया जो है ये आपको पे मिलेगा। और दोस्तों एक साल का ट्रेनिंग होने के बाद दोस्तों ये जो है पे स्केल जो है चालीस हज़ार से लेके एक लाख चालीस हज़ार के पे स्केल पे रहेगा और असिस्टेंट मैनेजर का पोस्ट दिया जाएगा। ड्यूरिंग ट्रेनिंग पीरियड दोस्तों beside the basic pay IDA, HRA या बैचलर एकोमोडेशन या पर्क्स और allowance, gratuity and medical benefit for self and the as per the company rule जो है ये दिया जाएगा। सर्विस एग्रीमेंट बॉन्ड दोस्तों ये तीन साल पीरियड का रहेगा या three lakh rupees at the time of joining का ये बॉन्ड दिया जाएगा, बॉन्ड भरवाने के लिए दिया जाएगा। इंटरव्यू शेड्यूल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है ये दोस्तों HCL के वेबसाइट में दिया जाएगा, ये आपको देख सकते हैं। जब इंटरव्यू शेड्यूल और ये दिया जाएगा तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं।
एप्लीकेशन फ़ी दोस्तों क्या है, तो एप्लीकेशन फ़ी जो है जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ है और अदर कैंडिडेट के लिए फ़ी जो है एग्जेम्प्ट है, कोई फ़ी पेमेंट नहीं करना है। एप्लीकेशन फ़ी दोस्तों आपको जो है पेमेंट करने के लिए एप्लीकेशन फ़ी या प्रोसेसिंग फ़ी, इसके साथ साथ दोस्तों आपका जो कोई भी पेमेंट चार्जेस जो है, पेमेंट गेटवे का चार्ज है, वो आपको फ़ी पे करना होगा। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपका HCL के वेबसाइट में जाना है, वहाँ से HINDUSTAN COPPER डॉट कॉम में जाना है, वहाँ आपका कैरियर सेक्शन में जाना है और आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में जाना है और उसमें आपका जो है अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपका सारा डिटेल्स फिल करना है। ये अप्लाई करने के लिए फुल प्रोसेस मैं इसके लिए वीडियो अलग से बना दूंगा। तो ये था दोस्तों आज जो है HINDUSTAN COPPER LIMITED में जो G E T through GATE score 2021, 22, 23 के आधार पे था, इसके बारे में आज हम लोग कंप्लीट डिटेल जाने। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में नए Mining information, नए Mining Jobs लेके। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।